बॉलिवुड स्टार और होस्ट करना रनौत ने शो लॉक अप में अपना एक दर्दनाक अनुभाव साझा किया अभिनेत्री ने साझा किया कि उन्हें बचपन में यौन उत्पीडन का सामना करना पड़ा था वह इस हाथ से को कभी नहीं भूल सकती मुनवर फारुकी की बचपन में हुए यौन उत्पीरन की दर्दनाक कहानी सुनकर वह भावुक हो गई और बोली कि मेरे साथ भी ऐसा हुआ था हमारे शहर का एक लड़का मुझे गलत तरीके से चूता था जब मैं बहुत चोटी थी और मैं समझ नहीं पाती थी कि क्या हो रहा है वह मुझसे तीन से चार साल बड़ा था मुझे लगता था कि वह अपनी कामुकता तलाश रहा था वह मुझसे हमारे कपड़े उतारने के लिए कहता था और वह हमें चेक करता था उन्होंने बाद में इस बाद पर जोर दिया कि जैसे मुनवर ने सत साजह किया वैसे ही दूसरे भी सामने आ सकते हैं और लोगों को इस गंभीर मुद्दे से अवगत कराया जा सकता है और इससे कैसे निप्टे ये बता सकते हैं इसलिए हम यहाँ सब कहने के लिए इस मंच का उपयोग कर रहे हैं यहाँ पुरुशों के लिए एक बड़ा कलंक है आप बहुत बहदुर हैं और आपने अपने अनुभव को सांजह करने के लिए इस मंच को चुना मुझे आशा है कि अन्य बच्चे भी हैं जो ऐसी ही स्थितियों का सामना कर रहे हैं आगे आएं और इसके बारे में बोलें और लोगों को जागरुख करें यहाँ सब जज्मेंट डे के एपिसोड में शुरू हुआ जब साइशा शिंदे ने बजर दबाया संगना ने उनसे कहा कि आपको बचाने के लिए अंजली अरोडा आजमा फल्लाह या मुनवर को अपना एक राज बताना होगा साइशा ने सभी को मना लिया मुनवर ने कहा कि मैं खेल के लिए नहीं बलकिन अपनी दोस्ती के लिए अपना रह से खोल रहा हूँ उन्होंने साजह किया मैं छे साल का था जब मेरे रिष्टदार द्वारा लगातार चार पांच वर्षों तक मेरा यौन उत्पीडन किया गया यहाँ परिवार का एक बहुत ही करीबी सदस था लेकिन मैं छोटा था मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया यहाँ चोथे और मेरे परिवार को हर बार उनका सामना करना पड़ता था जिसके बाद कंगना ने अपनी दर्द भरी कहानी शेयर कर उन्हें दिलासा दिया मुनवर ने कहा कि इस से आहत हूँ मैं खुद से नाराज हूँ कंगना ने जवाब दिया कि यह विडंबना है कि आपने जिन पर भरोसा किया उन्होंने केवल आपको चोट पहुंचाई और इसने हमें जीवन भर परिशान किया मुनवर ने कहा कि मैंने हमेशा अपनी बेहनों के बच्चों की रक्षा की है मैं हमेशा उनके लिए रहा हूँ अंतताह कंगना ने साइशा से कहा कि तुम्हारे लिए खुश मुनवर की दोस्ती तुम्हारे प्रती बहुत सच्ची है आई एनेस रिपोर्ट